देखिए, samajwadi party समझती है कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं है, एक धार्मिक मुद्दा है जिसपे लोगों की भावनाएं जुड़ी हुई हैं और देश की न्यायपालिका में वो मामला चल रहा है। देश की न्यायपालिका से जो भी फैसला आएगा, अंतिम फैसला आएगा, वो सभी को मान्य होगा। भारतीय जनता पार्टी केवल राजनीतिक लाभ लेने के लिए बहुत से मुद्दों को हवा देना चाहती है। Samajwadi party समझती है कि ये मुद्दा जनता के सरोकार से जुड़ा हुआ मुद्दा नहीं है, आस्था का मुद्दा है जिस पे दोनों ही धर्मों के मानने वाले लोग माननीय न्यायालय का सम्मान करते हैं। जो भी फैसला आएगा माननीय न्यायालय का, उसको वो सभी को मान्य होगा।
Uttar Pradesh के मतबोले कहते हैं कि किसी भी समुदाय के लिए एकता जरूरी है। आज कोई धार्मिक और पार्टी के लोग अपने अनुभव से इसे समझ रहे हैं, इसका स्वागत भी कर रहे हैं। हिंदुओं को एकजुट रहना चाहिए। कहीं ना कहीं उन्होंने योगी आदित्यनाथ के नारे का समर्थन करते हुए कहा कि बटोगे तो कटोगे।
देखिए, सवाल ये कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से लोकसभा चुनाव में हारी है Uttar Pradesh में, उनकी संख्या कम हुई है, उनकी ताकत कम हुई है, वो हताश है, निराश है, परेशान है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी तरह तरह के नारे गढ़ रही है और उन नारों का समर्थन उनसे जुड़े हुए संगठन कर रहे हैं। लेकिन Samajwadi party समझती कि उन वो नारे की जो बटोगे तो कटोगे कहने वाले लोग, जब आरक्षण की बात आती है पिछड़ों के दलितों की तो वो खामोश हो जाते हैं। वो कहते हैं कि बटोगे कटोगे, लेकिन जब महंगाई की बात आती है तो खामोश हो जाते हैं। वो कहते हैं कि बटोगे कटोगे, लेकिन जब महिला सुरक्षा की बात आती है तो खामोश हो जाते हैं। वो कहते हैं कि बटोगे कटोगे, लेकिन जब आ, किसानों की बात आ जाती है, नौजवानों की बात आ जाती है तो खामोश हो जाते हैं। महंगाई की बात आती है तो खामोश हो जाते हैं। तो Samajwadi party समझती है कि पीडीए तैयार है, पीडीए के लोग तैयार हैं। बटोगे कटोगे नारे से जनता पे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। जनता भारतीय जनता पार्टी की सरकार को हटाना चाहती है, हराना चाहती
एक और बड़ा अहम सवाल है, कहा किसी भी भूमि पर अतिक्रमण करने की बेलगाम शक्तियों पर अंकुश लगाया जाएगा।
है। Samajwadi party पूरा विपक्ष किसी भी बेलगाम शक्तियां जो सरकार चाहती है कि वो वक्फ की संपत्ति को लेके पूंजीपतियों को दे दें, ऐसी सभी शक्तियों को बनाने के, कानून बनाने के जो भी प्रावधान भारतीय जनता पार्टी की सरकार लाना चाहती है, बेलगाम प्रावधान लाना चाहती है, उसका विरोध करती रहेगी। जेपीसी में वो मुद्दा गया हुआ है जहां पे इसकी चर्चा हुई है। Samajwadi party समझती है कि ऐसे सभी कानूनों का विरोध Samajwadi party इंडिया गठबंधन करती रहेगी। जिन जिन मुद्दों का जनता से कोई सरोकार नहीं है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी उन मुद्दों से जो पूंजीपति हैं उनको लाभ पहुंचाना चाहती है। Samajwadi party ऐसे सभी प्रावधानों का विरोध करती रहेगी।